Hello students, welcome to our channel. तो बच्चों ये वीडियो स्पेसिफिकली हमारे जो टेंथ स्टैंडर्ड वाले जो बच्चे जो भी टेंथ स्टैंडर्ड अभी अभी उन लोगों ने एक बोर्ड एग्जाम कंप्लीट किया है एंड अभी 11th standard में आने वाले हैं एंड वो बच्चे एंड हमारे वो पेरेंट्स अभी 11th standard में स्पेसिफिकली ये जो हमारा चैनल है वो साइंस फील्ड रिलेटेड है। तो बहुत सारे बच्चे साइंस फील्ड में ये कंफ्यूज है कि आगे 11th standard में ए ग्रुप सिलेक्ट करे, बी ग्रुप सिलेक्ट करे, ये सर JEE-NEET, ये गुजसेट, ये बोर्ड एग्जाम वगैरह क्या है सर, ये बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट है तो इनमें लाखों रुपीस के जो फीस है वो ज्वाइन करना है नहीं करना है, क्या करना होता है, कौन से स्कूल सिलेक्ट करे। तो आपके दिमाग में बहुत सारे कंफ्यूजन है। ऑब्वियसली बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे कि जो भी अपने बच्चे के करियर के रिलेटेड बहुत मतलब इतने एक्टिव है, इतने एक्साइटेड है, तो शायद इस वक्त वो बच्चे या तो पेरेंट्स कुछ रॉन्ग डिसीजन ना ले ले, या तो बहुत सारे मेजोरिटी पेरेंट्स ऐसे कि जिनको इन सभी चीजों के बारे में इतना डिटेल में प्रॉपर परफेक्ट आइडिया नहीं होता है। बहुत कुछ रिलेटिव से या किसी नेबर से या किसी दोस्त वगैरह से ऊपर ऊपर से चीजें सुनी हुई है और ऑब्वियसली ये जरूरी है क्योंकि ये आपका फील्ड नहीं होता, ये रात दिन हमारा फील्ड है, इसमें बहुत सारे हर साल कुछ ना कुछ अपडेट्स आते रहते हैं। तो ऑब्वियसली कि जिस फील्ड से मैं नहीं हूं उस फील्ड का मुझे 100% नॉलेज नहीं होता है और आपके लाइफ जिस फील्ड में आपको बनानी है उसका 100% डिसीजन एंड जो भी लेना जो सारी चीजें उसके लिए प्रॉपर परफेक्ट आपको आइडिया होनी चाहिए। तो बस इसीलिए हम यहां पर इस वीडियो के माध्यम से स्पेसिफिकली ये वीडियो जो बच्चों मैंने बनाया है वो हमारे जो ऑफलाइन वाले हमारे जो टेंथ स्टैंडर्ड के यहाँ पर आनंद सिटी में जो बच्चे हैं उनके लिए हमने ये ओम कॉम्प्लेक्स जो हमारा कोचिंग इंस्टीट्यूट है आनंद सिटी में उन बच्चों के लिए बता बनाया हुआ है। एक सेशन हमने ऑनलाइन उनके लिए कंडक्ट किया था, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे थे कि उस वक्त उस सेशन को वो अटेंड नहीं कर पाए थे। तो वो बच्चे या तो हमारे आनंद सिटी के दूसरे बच्चे या तो हमारे ऑल ओवर गुजरात या इंडिया के जो भी बच्चे हमारे इस चैनल के साथ जुड़े हैं या अभी नेक्स्ट जुड़ने वाले, उन सभी बच्चों के लिए एक कंफ्यूजन वाला पार्ट रहता है। अगर कोई आपका दोस्त वगैरह भी आपको समझाएगा तो आप या आपके पेरेंट्स को सारी चीजें इतने अच्छे से line to line properly perfectly समझ में नहीं आएगी। तो इस वीडियो से आप घर पर बैठकर शांति से पूरा फैमिली बैठकर डिसाइड कर सकता है, क्योंकि ये बहुत कंफ्यूजिंग है। क्योंकि एक दो मेरे खुद के एग्जाम्पल्स आपको देता हूं कि जब मैं आपकी जैसे टेंथ स्टैंडर्ड में था, जैसे मैंने टेंथ स्टैंडर्ड कंप्लीट किया उसके बाद मैंने 11th standard में एक्चुअली मुझे बी ग्रुप लेना था, लेकिन किसी रिलेटिव के कहने पर मैंने ए ग्रुप सिलेक्ट कर लिया। फिर उसके बाद मुझे समझ में एक्चुअली मेरा इंटरेस्ट जो था वो मैथ्स ग्रुप के रिलेटेड था, सॉरी बायो ग्रुप में मेरा इंटरेस्ट था, मैथ्स में मेरा शायद इंटरेस्ट नहीं भी हो सकता था, मुझे डॉक्टर बनना था। लेकिन किसी रिलेटिव ने बता दिया कि आपका ड्राइंग अच्छा होना चाहिए बी ग्रुप लेने के लिए। तो भाई साहब अगर स्ट्रीम सिलेक्ट करना है तो इंटरेस्ट और बहुत सारी चीजें जो आपको क्या फोकस क्या ध्यान में रखना है वो चीजें भी मैं आपको आगे बताऊंगा, इन पॉइंट्स को आपको कवर करना है। लेकिन भाई हमने बेस किसको ले लिया, ड्राइंग को। तो भाई हमारी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं थी, तो हमने उस वक्त बायो ग्रुप की जगह पर, बी ग्रुप की जगह पर मैथ्स ग्रुप सिलेक्ट किया। उसी तरह से इंजीनियरिंग के बाद, राइट, मतलब जब ट्वेल्थ जो ट्वेल्थ खत्म हुआ उसके बाद जब मेरा इंजीनियरिंग में एडमिशन होने वाला था, मैं राइट नाउ एक केमिकल इंजीनियर हूं एंड एज ए प्रोफेशन मैं एक एजुकेटर अभी ऑनलाइन ऑफलाइन में बच्चों को पढ़ाता हूं, मैं केमिस्ट्री टीचर हूं। तो उस वक्त जब मेरा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड कंप्लीट हुआ तो उस वक्त उस टाइम पर एज ए मेरिट के अकॉर्डिंग मुझे कहीं पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में एडमिशन मिल रहा था और मुझे अच्छा लगता कि मुझे भाई इलेक्ट्रिकल इंजीनियर बनना है। लेकिन किसी रिलेटिव ने या किसी मम्मी के दोस्त ने, मतलब उनके फ्रेंड ने, राइट, जो सोसाइटी में तीन चार लेडीज बैठते, उनमें से किसी ने मम्मी को यह बता दिया कि भाई इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में एडमिशन मत लो, वहां पर तो यार घर घर जाकर सारी चीजें रिपेयर करना, ये जो इलेक्ट्रिकल के जो सारे इलेक्ट्रिक के जो सारे बड़े बड़े पोल्स रहते हैं उन पर चढ़ना, ये जॉब अच्छा नहीं है। तो मम्मी भाई हमारी है सेवेंथ पास, पापा है सिर्फ पुलिस डिपार्टमेंट, तो वो भी इतने एजुकेटेड नहीं थे उस वक्त, और हमारे फैमिली में मुझे गाइडेंस देने के लिए कोई इतना अच्छा मतलब कोई है नहीं आगे, तो भाई हमने भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग छोड़कर भाई केमिकल इंजीनियरिंग ले लिया। जो भी हुआ सब कुछ अच्छे के लिए हुआ, लेकिन जो डिसाइड करने का जो क्राइटेरिया रहता है ना, वो क्राइटेरिया कुछ इस तरह से किसी रिलेटिव ने बता दिया, किसी इसने बता दिया, कुछ आगे का पाथ ही पता नहीं है कि भाई साहब आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग बनेंगे, बनेंगे या कंप्यूटर इंजीनियर बनेंगे या आपको बी ग्रुप में जाना है, तो आगे जाके क्या पाथ, क्या रास्ता है, वो रास्ता इजी है, डिफिकल्ट है, आपके फैमिली बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग वो चीजें आप कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। तो बस इसीलिए मैंने पूरा वीडियो बनाया हुआ है। बस तो देखो इस वीडियो में अगर आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया उसके बारे में बात करें सबसे पहले तो <clears throat> सिलेक्शन क्राइटेरिया इन तीन चीजों पर डिपेंड कर। सबसे पहली जो चीज होती है वो पर्सनल इंटरेस्ट होता है, उसके बाद पर्सनल कैपेसिटी, उसके बाद पर्सनल फैमिली बैकग्राउंड। थोड़ा मैं इसको डिटेल करता हूं। पर्सनल इंटरेस्ट मतलब कि आपको इंटरेस्ट के बेस पर यह देखना है कि भाई मुझे मैथ्स अच्छे से आता है, मुझे मशीन वगैरह, कंप्यूटर वगैरह, या उसमें coding, engineer, problem solving, main जो है प्रॉब्लम सॉल्विंग, क्यूरियोसिटी वाला, मतलब सब कुछ रिपेयर करना, ये ये वो, मतलब ऐसा जो छोटी छोटी चीजें होती है उसमें ज्यादा इंटरेस्ट है। या तो मैं बेसिकली मैथ्स मेरा इतना अच्छा नहीं है लेकिन मैं चीजों को अच्छे से रट्टा मार सकता हूं, राइट। मुझे ये मेडिसिन फील्ड में, मतलब जो भी फील्ड है आपका मेडिकल वाला, बी ग्रुप वाला, उसमें ज्यादा इंटरेस्ट है। तो सबसे पहले वो आपको इंटरेस्ट डिसाइड करना पड़ेगा, राइट। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते कि अभी यार नाइन टेंथ में, अभी यार टेंथ का वैकेशन चल रहा है तो गेम बहुत खेलते रहते हैं, तो पेरेंट्स को ऐसा लगता है कि कंप्यूटर में गेम बहुत अच्छे से खेलता है, कंप्यूटर में फटाफट सब कुछ, ये पिक्चर, फोटो एडिटिंग वगैरह सब कुछ अच्छे से कर सकता है, मतलब मेरे बेटे को कंप्यूटर में इंटरेस्ट ज्यादा है एंड वो कंप्यूटर इंजीनियर बन सकता है। भाई ये फोटो एडिटिंग करना, वीडियो एडिटिंग करना, या गेम खेलना वो कुछ अलग बात है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग कुछ और अलग बात है भाई साहब। तो ऐसे आप डिसाइड नहीं कर सकते, समझ में आ रहा है। किसी को गाड़ियां अच्छी लगती है तो पेरेंट्स को ऐसा लगता है मेरे बेटे को ऑटोमोबाइल इंजीनियर बनाते। अरे भाई ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग कहां पर होता है, इसका क्या फ्यूचर है, उसके बारे में कुछ आपके पास नॉलेज है?
तो पहले वो सारी चीजें डिसाइड करो, उसके बाद आपको पता चलेगा। समझ में आ रहा है? दूसरी चीज पर्सनल कैपेसिटी। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं कि देख देखने में मेरे दोस्त या मेरी कोई फ्रेंड वो बी ग्रुप ले रही है तो मैं भी बी ग्रुप लेकर मुझे भी डॉक्टर बनना है। अरे यार आपकी कैपेसिटी है कि नहीं कैपेसिटी, किसी से पूछो। कोई ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का बच्चा जिसने बी ग्रुप लिया और जिसने मेडिकल में एडमिशन लिया है, जो मेडिकल में है, उससे पूछो कितने घंटे आपको सेटिंग लगाना पड़ता है, कितना आपको सेक्रीफाइस करना पड़ता है। समझ में आ रहा है? तो वो चीजें देखेंगे तब पता चलेगा कि यार ये मेरी इतनी कैपेसिटी नहीं है, मैं इतने घंटे नहीं पढ़ सकता। समझ लो आपका इंटरेस्ट भी है, आपकी कैपेसिटी भी है, लेकिन तीसरी फैमिली बैकग्राउंड शायद ना हो। समझ लो मैं जो भी बोलेंगे आज फैक्ट बातें करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। आप अगर ए ग्रुप में जा रहे हो तो मैथ्स ग्रुप में अगर आपने गवर्नमेंट में किया या सेल्फ फाइनेंस में किया, सेल्फ फाइनेंस में समझ लो एक दो लाख तक फीस होती है, तो चार साल के मैक्स टू मैक्स दस बारह पंद्रह लाख से ज्यादा खर्चा इंजीनियरिंग फील्ड में नहीं होता है, समझ रहे हो ये। और अगर आप बी ग्रुप में जा रहे हो और आपको गवर्नमेंट सीट में एडमिशन लेना है तो आगे हम डिटेल में बताएंगे, नीट एग्जाम क्रैक करना है, उसमें भी 550 साढ़े पांच सौ से ऊपर मार्क्स लाना पड़ेगा और it is a very difficult part. और अगर आपने उससे थोड़े बहुत भी कम मार्क्स आपके आए, कितने में से साढ़े पांच सौ, सब कुछ बाद में आगे डिटेल में डिस्कस करूंगा, राइट। तो अगर उससे कम मार्क्स है और आपको अगर सेल्फ फाइनेंस कॉलेज में एडमिशन मिला तो सेल्फ फाइनेंस कॉलेज की आप फीस देखना, मतलब चार या पांच साल जब आप पूरा आपका जो भी मेडिकल है ना वो कंप्लीट करेंगे, चालीस से पचास लाख का खर्चा वहां पर हो जाएगा। एमबीबीएस का इतना कुछ वैल्यू भी अभी इतना ज्यादा नहीं है और अक्सर सभी बच्चे, मेजोरिटी बच्चे उसके बाद मास्टर्स करते हैं, तो मास्टर्स की फीस भी दो साल की आप पूछ लेना, मतलब वो सेल्फ फाइनेंस में फिफ्टी लाख रुपए से स्टार्ट करके वन करोड़ तक जाता है। मतलब यार आप पचास लाख, एक करोड़, डेढ़ करोड़, दो करोड़ में आप अच्छे से मास्टर बनोगे डॉक्टर, उसके बाद समझ में आ रहा है। तो ये फैमिली बैकग्राउंड की बातें चल रही है, तो मतलब आपको सारी चीजें एक साथ देखकर आगे स्टेप लेना है। मैंने बहुत सारे बच्चे देखे, उसका इंटरेस्ट भी अच्छा है, कैपेसिटी भी है, लेकिन अगर वो बच्चे कुछ गलती की वजह से 550 प्लस नहीं गए, गवर्नमेंट में एडमिशन नहीं मिला सेल्फ फाइनेंस के लिए, फैमिली बैकग्राउंड नहीं है, फादर या तो छोटी मोटी जॉब कर रहे हैं, पुलिस डिपार्टमेंट में है या इधर है या कोई बैंक में है, क्लार्क है, तो ऑब्वियसली कि वो 40-50 लाख रुपए सिर्फ खर्चा एमबीबीएस के लिए नहीं कर पाएंगे। तो ऑब्वियसली ये दोनों चीजें होते हुए भी अगर मार्क्स कम आए तो इसकी वजह से आपको चेंज करना पड़ेगा। तो सारी चीजें एक साथ ऊपर नीचे की देखकर आपको डिसाइड करना है आगे। और हाँ, बहुत सारे बच्चे ऐसे, और आपको बहुत लोग ऐसा भी बोलेंगे कि इलेवन ट्वेल्थ साइंस में, राइट, इलेवन ट्वेल्थ साइंस उसमें मैथ्स ग्रुप या बायो ग्रुप, तो अक्सर बच्चे ऐसा करते हैं कि भाई मुझे मैथ्स ग्रुप, मतलब मैथ्स मेजोरिटी, अगर आप सौ बच्चे लेंगे उसमें से सेवेंटी बच्चे ऐसे निकलेंगे, उनको ऐसा लगेगा मेरा मैथ्स अच्छा नहीं है, तो मैथ्स अच्छा नहीं है इसलिए हम बायोलॉजी ले रहे, बी ग्रुप ले रहे। बी ग्रुप में इंटरेस्ट है इसलिए नहीं, मैथ्स नहीं आता इसलिए हम बी ग्रुप ले रहे हैं। मतलब इलेवन ट्वेल्थ में देखेंगे तो जनरल ऊपर से बताऊं तो अगर पास होना है या मार्क्स अच्छा स्कोर करना है तो अक्सर बच्चों को बी ग्रुप ज्यादा अच्छा लगता है और बी ग्रुप इजी पार्ट है क्योंकि फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों सब्जेक्ट कॉमन होते हैं। बायोलॉजी सिर्फ एक अलग सब्जेक्ट रहता है, बायोलॉजी थोड़ा सब्जेक्ट इजी है मैथ्स के कंपैरिजन में, राइट। तो बायो ग्रुप में इलेवन ट्वेल्थ वाला पाथ इजी है, लेकिन ट्वेल्थ के बाद मेडिकल में एडमिशन वाला पार्ट बहुत ही डिफिकल्ट। ए ग्रुप में देखें तो ए ग्रुप में भाई जो मैथ्स ग्रुप मैथ्स ग्रुप ले रहे हो तो इलेवन ट्वेल्थ का मैथ्स थोड़ा टफ है, लेकिन उसके बाद आगे इंजीनियरिंग में एडमिशन जितना मेडिकल में टफ है उतना टफ नहीं है, समझ लो। अभी इजी करना है या बाद में इजी करना है, समझ लो, तो वो आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि किस बेसिस पर आप सारी चीजें डिसाइड करते हैं। शांति से फैमिली में बैठकर देखना, मम्मी पापा को भी सुनाना, तो सब कुछ बैठकर डिसाइड करके अच्छे से समझ में आएगा। तो थोड़ा डिटेल में जाते हैं। हाँ, मेनली आपके पास ये सारे टेंथ के बाद स्ट्रीम्स होते हैं, डिप्लोमा कर सकते हो आप, आर्ट्स कॉमर्स साइंस सब कुछ कर सकते हो। अभी हमारा मेनली जो गोल अभी है वो साइंस स्ट्रीम को एक्सप्लेन करने के लिए, क्योंकि यहां पर ही सबसे ज्यादा ब्लंडर, सबके सबसे ज्यादा कंफ्यूजन, जो चीजें को सबसे ज्यादा डिफिकल्ट पार्ट वहीं पर है। और स्पेसिफिकली अभी इस वीडियो को मैंने सिर्फ साइंस ग्रुप के लिए ही बनाया। आप चाहे तो इंटरनेट पे से या कहीं से डिप्लोमा की, आर्ट्स कॉमर्स की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। हम बेसिकली अभी डिटेल में जाएंगे सिर्फ साइंस वाले पार्ट में, राइट। तो बच्चों साइंस वाले पार्ट में मेनली सभी बच्चों को ये पता रहता है, शायद नहीं पता है तो मैंने इंफॉर्मेशन के तौर पे दे दिया। दो ग्रुप रहते हैं, ए ग्रुप बी ग्रुप। ये फिजिक्स केमिस्ट्री सब्जेक्ट दोनों में कॉमन रहते। अगर आपने ए ग्रुप लिया मतलब मैथ्स ग्रुप, तो आपको सब्जेक्ट मैथ्स रहेगा, बी ग्रुप है तो सब्जेक्ट आपको बायोलॉजी रहेगा। बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हमारे पास ऑफलाइन में कभी-कभी प्रीवियस ईयर्स में एडमिशन के लिए आए हुए कि आप, हम पूछते हैं कि आपको अच्छा ए ग्रुप है या बी ग्रुप में, तो वो कहते हैं कि बी ग्रुप है। अच्छा, मेरे को बायोलॉजी फिजिक्स केमिस्ट्री सारे सब्जेक्ट हमारे यहाँ पर आपके हो जाएंगे, कोई बात नहीं। तो कि सर नहीं, उस, उसने फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं लिया है, उसने बायोलॉजी लिया है। मतलब मैंने बोला कि फिजिक्स केमिस्ट्री लेना नहीं होता है, वो तो बाय डिफॉल्ट होता है, चॉइस सिर्फ मैथ्स या बायोलॉजी में। वो ऐसा कहते हैं कि हमको फिजिक्स केमिस्ट्री का कोचिंग नहीं करवाना है, वो उसने नहीं लिया। तो मतलब पूरे इलेवन ट्वेल्व में सिर्फ एक सब्जेक्ट, सिर्फ बायोलॉजी नहीं भाई, फिजिक्स केमिस्ट्री तो कंपलसरी वाला पार्ट है, और उसके साथ आपके दो extra subject English computer Sanskrit, वो सारे अलग अलग छोटे छोटे एक दो सब्जेक्ट्स वो रहते हैं आपके, राइट। तो मेन ये डिफरेंस हो गया। अच्छा, अभी थोड़ा डिटेल करते हैं कि अगर आप एक ग्रुप में जाते हो तो ये सारे फील्ड आपके लिए मेनली जो फील्ड है वो इंजीनियरिंग, बीएससी या बीटेक को सब कुछ, सॉरी बीई या बीटेक का दोनों चीजें सेम है, माइनर डिफरेंस है, लेकिन अभी उसको इग्नोर करो। ओके, चलिए बीएससी या बीसीए कर सकते हो, डेयरी साइंस या फूड टेक्नोलॉजी में जा सकते हो, एंड आप आर्किटेक्चर वाले फील्ड में भी अगर जाना चाहते हो तो आपको ए ग्रुप सेलेक्ट करना है। अच्छा, अगर आपको बी ग्रुप लेना है तो बी ग्रुप में सबसे पहले ये जो सारे MBBS, फिर ये डेंटल है, आयुर्वेदिक, होम्योपैथिक, वेटरनरी, एग्रीकल्चर एंड बहुत सारे पैरामेडिकल कोर्सेज, जैसे कि ये सारे जो नर्सिंग वगैरह जो भी सारे पैरामेडिकल कोर्सेज है। तो ये मैंने ऊपर ऊपर से बेसिक इंफॉर्मेशन आपको दे दी, लेकिन आपको किस फील्ड कहां पर जाना है, सभी में जहां पर भी आपको एंटर होना है ना, तो उसके लिए एक एंट्रेंस टेस्ट रहता है। मेन जो चीज है यहां पर ही सब कुछ जो ये ब्लंडर है ना, जो सब कुछ कंफ्यूजिंग वाला पार्ट है वो यहीं पर है। ट्वेल्थ बोर्ड का एग्जाम आप सभी देंगे, ट्वेल्थ बोर्ड के रिजल्ट के बेस पर आगे आपको किसी भी स्ट्रीम में अच्छा एडमिशन नहीं मिलेगा। मतलब यार सिंपली बीएससी वगैरह जो भी कर लिया तो वो चलेगा, बाकी अच्छे से किसी भी फील्ड में जाना है तो हर फील्ड के लिए एक एंट्रेंस एग्जाम रहता है और आप किस एंट्रेंस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग आपको आगे एडमिशन मिलेगा। तो अभी से आपको टेंथ स्टैंडर्ड के बाद ही आपको थोड़ा बहुत मेजोरिटी 70-80% आपको ओवरऑल डिसाइड करके रखना पड़ेगा कि मुझे किस फील्ड में जाना है। मतलब ए या बी, बी में इतने सारे ऑप्शंस अवेलेबल है तो इनमें से किसी में एक में भी मुझे चलेगा, या एमबीबीएस है, ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, राइट। मतलब अगर आपने बी ग्रुप लिया है एंड बाद में आप बोलते हो कि सर मुझे कंप्यूटर इंजीनियर बनना है, तो वो चीजें फिर एक बार टेंथ में के टेंथ के बाद बी ग्रुप सिलेक्ट कर लिया, इलेवन साइंस का एग्जाम वगैरह दे दिया, उसके बाद वो चेंज नहीं हो सकता है, फिर से आपको रिपीट होकर फिर से इलेवन स्टैंडर्ड स्टार्ट करना पड़ेगा। तो अभी से आप सोच लेना, तीन क्राइटेरिया मैंने पहले बता दिए उनके बेसिस पर, राइट। उसके बाद आगे थोड़ा और डिटेल में जाते हैं कि भाई कहां पर किस फील्ड में जाना है, उसके अकॉर्डिंग आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन है। And this is the most confusing difficult part. भाई साहब ये JEE-NEET, गुजसेट वगैरह क्या है सर समझाओ। यस, ये सारी चीजें हमारे वक्त ऐसा था कि भाई हमको बहुत लास्ट में पता चलती थी, लेकिन अभी इतनी दुनिया आगे निकल चुकी है तो बच्चों को भी नाइन टेंथ स्टैंडर्ड से भी सारी चीजें ऑलमोस्ट पता रहती है, लेकिन थोड़ा और डिटेल करती है क्योंकि हर साल इसमें नए नए अपडेट्स आते रहते हैं और कुछ चीजें ऐसी भी होगी जो आपको पता नहीं होगी। आपको पता है, कितना पता है भाई मैंने मैथ्स ग्रुप लिया तो मुझे जेई देना है, बायोलॉजी ग्रुप दिया तो मुझे नीट देना है, और ट्वेल्थ में सभी को गुजसेट देना होता है, और आगे क्या होता है वो किसी को नहीं पता होता है। तो और थोड़ा डिटेल करते हैं। सबसे पहले मैं ये देखता हूं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखो आप, अगर आप ए ग्रुप में हो तो आपके पास तीन कॉम्पिटिटिव एग्जाम का ऑप्शन अवेलेबल है। आप गुजसेट दे सकते हो, जेई मेन, जेई एडवांस। कौन सा एंट्रेंस एग्जाम देंगे, कहां पर एडमिशन मिलेगा वो आगे डिस्कस करते हैं, क्योंकि हर किसी भी फील्ड के लिए अलग अलग टाइप के एंट्रेंस एग्जामिनेशन है। फिर अगर आप बी ग्रुप से बिलोंग करते हो तो आपके पास दो ऑप्शन है, जैसे मैथ ग्रुप वाले बच्चे गुजसेट दे सकते हैं, आप भी गुजसेट दे सकते हो। एंड आपके लिए एक अलग एग्जाम है, नीट एग्जाम है ऑल ओवर इंडिया लेवल के, ये भी ऑल ओवर इंडिया लेवल के एग्जाम है। तो पहले हम स्टेप बाय स्टेप गुजसेट को थोड़ा फोकस करते हैं ताकि आपको अच्छे समझ में आए। हाँ, ये वीडियो स्पेसिफिकली जो GUJCET Exam है वो गुजरात बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए होता है, गुजरात कॉमन एंट्रेंस टेस्ट है। तो ये वीडियो स्पेसिफिकली मैंने ज्यादा गुजरात बोर्ड वाले बच्चों के लिए बनाया, शायद कोई अदर बोर्ड के बच्चे भी हमारे यूट्यूब चैनल पर कनेक्टेड है, तो अगर वो बच्चे देखें तो इस वाले पार्ट को आप इग्नोर कर सकते हैं, या इस जगह पर आप ऐसा समझ सकते हैं कि आपके स्टेट का कोई भी अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो भी एंट्रेंस एग्जाम होगा उसका आप इसमें समझ लेना या आप उसकी इंफॉर्मेशन वहीं से ले सकते हैं, राइट। तो अभी सबसे पहले भाई गुजसेट, तो गुजसेट में मेन जो सिलेबस होता है वो सिलेबस होता है ओनली ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बाद उसका एग्जामिनेशन होता है, सारे एग्जाम ट्वेल्थ के बाद ही, क्योंकि आपको ट्वेल्थ के बाद आगे नेक्स्ट कुछ अच्छा सा पढ़ना है, किसी फील्ड में जाना है, तो ऑब्वियसली उसके लिए एंट्रेंस एग्जाम होगा। तो एग्जाम तो ट्वेल्थ के बाद ही होता है, लेकिन यहां पर सिलेबस ओनली ट्वेल्थ साइंस का सिर्फ टेक्स्ट बुक लेवल का एग्जाम रहता है। अच्छा, तो इसमें A group and B group दोनों दे सकते हैं। यस, ए ग्रुप वाले बच्चे एंड बी ग्रुप वाले दोनों बच्चे दे सकते हैं, लेकिन अगर ए ग्रुप वाले बच्चे गुजसेट देंगे तो वो कहां कहां पर एडमिशन ले पाएंगे। तो ऑल डिग्री इंजीनियरिंग, ये स्पेसिफिकली मैंने लिखा हुआ इन गुजरात, ये GUJCET Exam है गुजरात वाले बच्चों के लिए, एंड गुजरात वाले बच्चे गुजरात में जितनी भी इंजीनियरिंग कॉलेज है सभी में गुजसेट के बेस आप एडमिशन ले सकते हैं। कुछ रेयर है जैसे कि डीएआईसीटी, पीडीपीयू, ये धीरूभाई अंबानी वाला कॉलेज है, फिर ये पीडीपीयू पंडित दीनदयाल यूनिवर्सिटी, फिर उसके बाद निरमा है। तो ऐसे कॉलेजेस में आपके जो भी कॉलेजेस में समझ लो कि भाई आप कंप्यूटर इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना चाहते हो, कंप्यूटर इंजीनियरिंग के वहां पर 60 सीट है, तो वहां पर 50% मतलब कि 30 सीट गुजसेट बेस वहां पर एडमिशन प्रोसेस होता है, रिमेनिंग 30% है वहां पर JEE-NEET के बेस होता है, वो डिटेल में आगे बताऊंगा, लेकिन यहां पर इसलिए मैंने 50%। एंड डेयरी साइंस, अगर आपको डेयरी साइंस में भी जाना है तो ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम के बाद आपको गुजसेट का एग्जाम देना पड़ेगा ए ग्रुप वाले बच्चों के लिए। इतना समझ में आ गया? और हर पार्ट में डिटेल में थोड़ा हम आगे जाते हैं। फिर उसके बाद अगर आप बी ग्रुप में एंड गुजसेट दे रहे हो तो आप किसी भी डॉक्टर कॉलोनी, जो भी आपका एमबीबीएस बीडीएस जो भी जा रहा है, वहां पर कहीं पर भी आपको एडमिशन नहीं मिलेगा, उसके लिए नीट एग्जाम है। गुजसेट देंगे तो आप फार्मेसी में गुजरात में एडमिशन ले सकते हो, एग्रीकल्चर में जा सकते हो, या वेटरनरी गुजरात में भी इस गुजसेट बेस आपको एडमिशन मिल सकता है। अदर स्टेट में वेटरनरी शायद नीट के बेस पर एडमिशन होता है, लेकिन गुजरात में ये गुजसेट बेस वो एडमिशन दे देते हैं। तो बी ग्रुप वाले बच्चे अगर सिर्फ गुजसेट देंगे तो इतना करना है आपको, राइट। उसके बाद थोड़ा और डिटेल में आगे जाता है, ये सारी चीजें अगर आपको स्क्रीनशॉट वगैरह भी कुछ लेना है तो आप ले सकते हैं, राइट। चलो थोड़ा आगे जाते हैं इसमें। हाँ, अभी थोड़ा नीट को हम डिटेल में जाते हैं। ए ग्रुप बी ग्रुप दोनों गुजसेट दे सकते हैं। अभी प्योरली बी ग्रुप वाले बच्चों के लिए बात करते हैं कि अगर आपको नीट एग्जाम देना है, it is only for B group and doctor colony. पूरा जो भी आपका डॉक्टर वाला एमबीबीएस है, BDS, homeopathic, Ayurvedic and naturopathy, मतलब इन पांचों में जहां पर भी आपके नेम के आगे डी आर लगता है, बस उनके लिए NEET exam all over India level का कंपलसरी एग्जाम है, कुछ भी इनकंपलसरी, राइट। तो कंपलसरी में इसका थोड़ा डिटेल करते हैं, ये 720 मार्क्स का एग्जाम रहता है, केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायो सब कुछ।
कौन सा सब्जेक्ट कितने परसेंट रहता है, कितने क्वेश्चंस रहते हैं, वो सारी चीजें फिर डिटेल में बाद में जब आपने डिसाइड कर लिया होगा उसके बाद पेपर स्टाइल वगैरह क्या रहता है सब कुछ बाद में डिसाइड करेंगे। लेकिन 720 मार्क्स का रहता है। आप सोचेंगे इतने बड़े मार्क्स का एक क्वेश्चन का 4 मार्क्स एमसीक्यू पैटर्न रहता है, एक क्वेश्चन का 4 मार्क्स रहता है, तो 180 इंटू 4 ऐसा होता है। सिलेबस 11 12th दोनों का रहता है, इसीलिए आपको पहले से इसलिए सोचना है कि आप 11th स्टैंडर्ड के बाद जब आप 12th में गए तब आप डिसाइड करते हो कि मुझे भी नीट देना है, तो ऑब्वियसली 11th का जो भी सिलेबस चल रहा है उसके साथ साथ आपको नीट की भी प्रिपरेशन थोड़ी बहुत करते रहना होता है, राइट। तो इसमें एग्जाम 12th के बाद होता है, लेकिन सिलेबस टोटल 11 12th का केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायो सब कुछ 11th एंड 12th दोनों का केमिस्ट्री, 11 12th दोनों का फिजिक्स एंड दोनों का बायोलॉजी, सब कुछ मिलाकर आपको एग्जाम देना होता है। करीबन करीबन 90 टू 100 चैप्टर होते हैं ओवरऑल इन जनरल देखें तो, तो इतने सारे चैप्टर्स का एक साथ एग्जाम देता, देना होता है नीट का। लेकिन ये एग्जाम गुजरात बोर्ड का जो भी GUJCET Exam उससे थोड़ा ही ऊपर है, इतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। सो डोंट वरी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं होती है। इसकी प्रिपरेशन वगैरह कैसे करनी होती है वो भी चीजें हम बाद में धीरे धीरे आपको आगे समझाएंगे। तो ये थोड़ा ऊपर से समझते हैं। फिर इसके बाद मैथ्स ग्रुप वाले बच्चे, गुजसेट तो हो गया, उसके बाद मैथ्स ग्रुप वाले जो बच्चे वो दो एग्जाम है, जेईई मेन, जेईई एडवांस। वैसे देखा जाए तो एक ही टाइप का एग्जाम है। जेईई मेन जो एग्जाम है वो एग्जाम इस तरह का है, ओनली फॉर ग्रुप ए होता है। यहां पर टोटल ओवरऑल मार्क्स होते हैं आपके 300, सिलेबस होता है 11th एंड 12th दोनों का यहां पर भी। लेकिन जेईई एडवांस जो है it is also for A group student, but ये सिर्फ और सिर्फ आईआईटी के लिए है। थोड़ा डिटेल में समझा दूं कि जो बच्चे गुजसेट बेस्ड एडमिशन लेंगे उनको कहां पर एडमिशन मिलेगा, इसके नेक्स्ट स्लाइड में आपको समझा दूंगा। अगर आप जेईई मेन की प्रिपरेशन कर रहे हो तो जेईई मेन के बेस आपने एक बार जेईई मेन का कुछ कट ऑफ रहता है, मतलब कि मिनिमम आपके इतने मार्क्स आने चाहिए। जो बच्चे वो कट ऑफ को क्लियर कर सकते हैं, क्लियर कर लिया, वही बच्चे सिर्फ जेईई एडवांस के लिए अप्लाई, एडमिशन नहीं मिलेगा। जेईई एडवांस एक अलग से एग्जाम रहता है, जेईई मेन का एग्जाम रहता है, उनका रिजल्ट आता है, उनमें से जिन बच्चों ने कट ऑफ जो भी मिनिमम मार्क्स है वो क्लियर कर दिए, सिर्फ उतने ही बच्चे इस एग्जाम को दे सकते हैं। और उस एग्जाम में जिन बच्चों का अच्छा टॉप स्कोर रहता है वही बच्चे आईआईटी में जा सकते हैं। समझ में आ रहा है? तो आप सभी बच्चों का गोल होगा मैं भी आईआईटी में जाऊंगा। बहुत जगह पर आपने न्यूज में, टीवी में, हर जगह पर देखा होगा कि भाई आईआईटी से पास आउट है, इतना पैकेज, इतना पैकेज, इतना पैकेज लगा, लेकिन वो एग्जाम भी इतने टफ लेवल के होते हैं। समझ में आ रहा है? एंड आपको क्या चाहिए, कैसे एडमिशन प्रोसेस है, सब कुछ एक साथ अगर मैं समझाना चाहूं all in one for A group students, क्योंकि बी ग्रुप वाले जो हमारे स्टूडेंट्स उनको मैंने समझा दिया कि आपको एक एग्जाम गुजसेट है, एक नीट है। आपको अगर डॉक्टर बनना है तो नीट देना है, उसके अलावा जो भी कुछ भी बी ग्रुप में बनना है उसके लिए आपको बोर्ड एंड गुजसेट में जाना है। तो वहां पर कुछ कंफ्यूजिंग इतना ज्यादा नहीं है। प्रिपरेशन करना है, बड़े बड़े कोचिंग ज्वाइन करने हैं नहीं करने, वो चीजें मैं अभी धीरे धीरे समझाता हूं। पहले ये देखो थोड़ा स्टेप बाय स्टेप। हाँ, ये मैंने सब कुछ ऑल इन वन बना दिया। देखो स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले admission based on board and GUJCET. आपको जेईई मेन वगैरह कुछ भी नहीं देना है, ना जेई एडवांस, सिर्फ आप बोर्ड एंड GUJCET एग्जाम दे रहे हो गुजरात वाले बच्चे, तो मेजोरिटी मतलब समझ लो 90 या 95% इंजीनियरिंग कॉलेज हमारे गुजरात में ऐसे है कि वहां पर जेईई मेन की कोई जरूरत नहीं है, सिर्फ गुजसेट के बेस ही आपको एडमिशन मिल जाएगा। यहां पर मैंने एक सेंटेंस लिखा है, possibility of making mistakes by students and parents. यहां पर स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स मिस्टेक करते हैं, उनको रियलिटी पता ही नहीं होती है, सिर्फ इतना पता होता है कि जेईई मेन का एग्जाम मैथ्स ग्रुप वाले बच्चों के लिए कंपलसरी। भाई कहां से कंपलसरी है? अगर आपको गुजरात के जो भी अच्छे अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज है, देखो LD engineering college, BVM top level का कॉलेज है, फिर एमएस यूनिवर्सिटी है, डीडीआईटी है, जीसेट है, एमएसयू है, समझ लो बहुत सारे ऐसे ऐसे इंस्टीट्यूट है कि जिनका नाम भी काफी अच्छा है, उनमें जेईई मेन के बेस कोई एडमिशन प्रोसेस नहीं होता है। उसके बाद और कुछ अच्छे कॉलेज है जैसे निरमा है, पीडीपीयू है, डीआईसीटी है, एयू वाले, वहां पर भी 50% जो सीट रहती है वो जेईई मेन के बेस एंड 50% सीट है वो जो गुजसेट के बेस। मतलब कि जो बच्चे गुजरात बोर्ड एंड गुजसेट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, या तो आप अदर स्टेट, आप सीबीएसई बोर्ड से हो या कोई भी बोर्ड से हो, अगर आपको गुजरात में इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेना है, अगर आप गुजसेट दे रहे हो तो आपका जो भी बोर्ड का रिजल्ट है उसके साथ जो गुजसेट का रिजल्ट है उनको मिलाकर आप सारे जितने भी मेजोरिटी अच्छे अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज है 95% सभी में आपका एडमिशन हो सकता है। उसके बाद बच्चे ये तीन चार कॉलेज, यहां पर भी गुजसेट के बेस तो एडमिशन हो ही रहा है भाई, 50% सीट तो गुजसेट बेस ही है, रिमेनिंग 50% सीट है वो जेईई मेन के बेस रहती है भाई साहब। एंड प्योरली जो जेईई मेन के बेस एडमिशन है वो एनआईटी, आप गुजरात से है तो गुजरात में सूरत में है एक एसवीएनआईटी एंड एक ट्रिपल आईटी गांधीनगर में है। मतलब गुजरात में गिनकर दो ही इंजीनियरिंग कॉलेज ऐसे है कि जहां पर सिर्फ जेईई मेन बेस आपका एडमिशन होता है। क्लियर में समझ में आ रहा है? तो ये थोड़ा रियलिटी समझो कि भाई जेईई मेन का एग्जाम कंपलसरी नहीं है, सिर्फ इन दो कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए जेईई मेन का कंपलसरी है। तो बहुत लोग सोचेंगे भाई साहब मैं क्यों एनआईटी में, अच्छा इससे ये कॉलेज काफी अच्छा होगा तभी तो इसका जेईई मेन के पास एडमिशन होता है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। समझ में आ रहा है? मैं आपको एक दो एग्जाम्पल आगे दिखाऊंगा। हमारे दो तीन स्टूडेंट्स अभी डीआईसीटी गांधीनगर में जो डीआईसीटी जो कॉलेज आपका वहां पर पढ़ रहे, उनमें से एक स्टूडेंट है हमारी, उसका अभी अभी वो आई थिंक वो थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर में उसका अभी प्लेसमेंट हो चुका है माइक्रोसॉफ्ट में, बहुत बड़ी मल्टीनेशनल मतलब एमएनसी कंपनी है। और उसको इंटर्नशिप में अगर वो सिलेक्ट अच्छे से हो जाएगी, फाइनल उसका कंप्लीट हो जाएगा, तो कंपनी ने उसको 54, यस आप सही सुन रहे हो, 54 लाख रुपीस का पैकेज दिया है, 50 लाख से ऊपर का पैकेज। अभी तो नए नए 22 साल के जो बच्चे अभी इंजीनियरिंग करके बाहर आ रहे हैं, उनका स्टार्टिंग 50 लाख से ऊपर सैलरी जा रहा है। इतना तो काफी है ना, समझ में आ रहा है। उस बच्ची ने क्या किया था, सिर्फ गुजरात बोर्ड एंड गुजसेट पर फोकस कर कर वो अच्छे से अच्छे जो निरमा हो या पीडीपीयू हो डीएससीटी में एडमिशन ले लिया है। समझ में आ रहा है। लेकिन आप क्या करते हो, बड़े बड़े होर्डिंग्स देखते हो, बड़े बड़े एडवर्टाइजमेंट देखते हो, किसी रिश्तेदार से पूछते हो, और वहां पर कंपैरिजन में कि भाई हमारा इस, वो कहते हैं शर्मा जी का लड़का बस वो है, वो इस बड़े इंस्टीट्यूट में पढ़ रहा है और उसकी फीस 2 लाख रुपए। अरे भाई 2 लाख रुपए तो अच्छा कुछ बहुत ही बढ़िया करवाते होंगे, लेकिन हाँ भाई साहब आपकी फैमिली बैकग्राउंड अच्छा है, कैपेसिटी है, 2 लाख रुपए भर दो। लेकिन आपको 2 लाख भरने के बाद क्या मिलेगा? आपका बच्चा अगर जेईई मेन का रिजल्ट यार इतना इजी एग्जाम नहीं होता है, जेईई मेन पूरे इंडिया लेवल का टफेस्ट एग्जाम यार है, बहुत ही बड़ा टफ एग्जाम है। उसका कॉन्सेप्ट देखिए तब पता चलेगा कैसे स्टेप बाय स्टेप आगे करना है, वो समझाऊंगा। लेकिन जेईई मेन का इतना टफ एग्जाम है, बहुत सारे बच्चे उसको क्रैक नहीं कर पाते। अगर क्रैक कर भी लिया तो एडमिशन इन दोनों कॉलेज में मिलेगा, समझो। अगर आप क्रैक नहीं कर पाते हो तो गुजरात बोर्ड भी आपका अच्छे से नहीं होगा, और जेईई मेन के पीछे दौड़ते दौड़ते जेईई मेन तो गया, बोर्ड भी गया, धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमने ऐसे देखे हुए। और एक्चुअली में जो बच्चे जो दिमाग वाले होते हैं ना, उनको मैं अभी दिखाऊंगा आपको कि ये जो सारे बच्चे जो स्कूल के टॉपर है, स्कूल में जिनका ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में फर्स्ट रैंक आया है, उसने जेईई मेन नहीं दिया है, वो नीट की प्रिपरेशन शायद नहीं कर रहे थे, समझ में आ रहा है। तो वो यार आपसे तो ज्यादा टॉपर है, आपके स्कूल का कोई टॉप रैंकर फर्स्ट रैंक वाला बच्चा है, वो जेईई मेन की प्रिपरेशन नहीं कर रहा है और आपके टेंथ में भी 75% आए हुए, या आप क्लास में दस पंद्रह पंद्रह बीस पच्चीस नंबर पर आप चल रहे हो और आप जेईई मेन की प्रिपरेशन कर रहे हो और आपको पता ही नहीं है कि भाई जेईई मेन से कहां पर एडमिशन मिलता है। हाँ, जिनको डॉक्टर बनना है उनके पास तो कोई रास्ता नहीं है, कैपेसिटी है नहीं है वो बात छोड़ो, लेकिन अगर डॉक्टर बनना है तो नीट कंपलसरी देना है। वहां पर अगर आपको बनना है, खर्चा करना है तो करो, कोई बात नहीं, लेकिन जेईई मेन में तो इतना खर्चा मत करो, समझ में आ रहा है। और आप किसी भी बड़े इंस्टीट्यूट में मिलने जाओ, उनसे पूछो, वो आपको रिजल्ट दिखाएंगे। उनसे सिर्फ ये पूछना है कि ये रिजल्ट आप जो दिखा रहे वो आपके पूरे इंडिया में जो सारे ब्रांचेस है उनका सभी का रिजल्ट है या सिर्फ इस हमारे सिटी का इस ब्रांच का रिजल्ट है।
तो वो बोले कि पूरे इंडिया का रिजल्ट है। तो ऑब्वियसली पूरे इंडिया से 8 से 10 लाख बच्चे एग्जाम देते हैं और उनमें से उनके कोचिंग इंस्टीट्यूट में बहुत, समझ लो लाखों में बच्चे पढ़ते हैं। तो यार 2 लाख 4 लाख बच्चे उनके इंस्टीट्यूट में पढ़ते, उनमें से 2 3 4 5 10 बच्चे ऐसे नहीं होंगे कि जो पूरे इंडिया का क्रीम होगा। ऑब्वियसली हो सकता है। आप उनको देखकर आप एडमिशन ले रहे हो, समझ में आ रहा है? कोई एक, एक ऐसे कंट्री में है जहां पर क्रिकेट खेला ही नहीं जाता, वो बंदा सचिन तेंदुलकर को देखकर क्रिकेट की प्रैक्टिस स्टार्ट, उसका फ्यूचर क्या होगा? भाई सचिन तेंदुलकर सचिन तेंदुलकर इस वजह से बना क्योंकि वो इंडिया में पैदा हुआ था। तो यहां पर क्रिकेट का मतलब एक फेस्टिवल की तरह क्रिकेट को मनाया जाता है, तो वो यहां पर हो सकता है। और इसी तरह से इंडिया में आप फुटबॉल का करियर देखो, बहुत सारे टैलेंटेड प्लेयर है, लेकिन वो फुटबॉल में इतने आगे नहीं है, समझ रहे हो? वो पूरे इंडिया लेवल का जो प्लेयर है, मतलब जो पूरे इंडिया लेवल का जो स्टूडेंट है, उसको देखकर आप, आप छोटे से सिटी में आप भी 2 लाख रुपए की फीस पे कर रहे हो, तो आप उनसे पूछो कि आपका जो भी ये रिजल्ट है वो रिजल्ट हमें हमारे इस सेंटर का रिजल्ट दिखाओ। तो वो आप इस सेंटर का रिजल्ट देखो, आपके सिटी में जो आपका वहीं का जो सेंटर है उस बच्चे के नेम के साथ उसका रिजल्ट दिखाओ। उसके बाद नेक्स्ट ये पूछो कि आप इसके साथ टेक्स्ट बुक बोर्ड लेवल की प्रिपरेशन करवाएंगे, तो ऐसा ही बोलेंगे सारे इंस्टीट्यूट वाले कि इसके साथ साथ बोर्ड की प्रिपरेशन हो जाती है। हमने बहुत सारे बच्चों को देखा है साथ साथ में बोर्ड लेवल की प्रिपरेशन इतने अच्छे से नहीं होती है। आप वो बोल रहे कि हाँ बोर्ड लेवल की प्रिपरेशन हो जाएगी, उनसे पूछो कि अच्छा तो ऐसे बच्चों का रिजल्ट दिखाओ कि जिनमें जिनके बोर्ड में भी अच्छे मार्क्स हो, जेईई मेन या नीट में भी उनके अच्छे मार्क्स हो, क्योंकि शायद मेरे से जेईई मेन या नीट वगैरह जो भी कोई एग्जाम है वो अच्छे से क्लियर नहीं हुआ है, तो मेरे पास नेक्स्ट ऑप्शन बोर्ड है मेरे पास हथियार, और ये दोनों अच्छे से क्लियर नहीं हुए या मैंने बीच में छोड़ दिया, तो उसके बाद बोर्ड में अच्छा रिजल्ट लाने वाले भी बच्चे होने चाहिए ना। फिर उनका आंसर आप सुन सकते हो। तो मुझे किसी के साथ भी कुछ भी कुछ भी नहीं है, मैं मैं ही अच्छा हूं या हम ही अच्छे नहीं, मैं तो सिर्फ अभी सभी बच्चों और पेरेंट्स को अवेयर करने के लिए ये चीजें बता रहा हूं। बहुत सारे इंस्टीट्यूट ऐसे अच्छे हैं कि जहां पर बोर्ड एंड आपका ये सब कुछ बैलेंस होता होगा, बढ़िया टीचर्स सब कुछ अच्छे से प्रिपरेशन करवा रहे हैं, लेकिन वो आपके लिए है या नहीं है उसकी जरूरत, वो बुरे हैं मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं, हमको कैसे डिसाइड करना है सारी चीजें वो बता रहा हूं मैं। समझ में आ रहा है कि आपको क्राइटेरिया कैसे डिसाइड करना है, आपको कहां पर जाना है, उसके बेस्ड आप। बहुत सारे पेरेंट्स हमें ऐसे देखे कि जेईई मेन की प्रिपरेशन करवाते, फिर हम लास्ट में ट्वेल्थ में पूछते कि अगर इस बच्चे का जेईई मेन, आपके लड़के जेईई मेन क्लियर हो गया, तो आप आपका जो भी स्टेट है या आपका जो भी सिटी है उससे बाहर आप इसको इंजीनियरिंग करने के लिए गुजरात से बाहर आप आसाम में या बेंगलोर साइड किसी भी जगह पर भेजेंगे? नहीं भाई, हम हमने हमारी लड़की को कहीं पर नहीं भेजेंगे।
तो जेईई मेन दिया है तो जेईई मेन तो ऑल ओवर इंडिया लेवल का है, गुजरात में तो भाई गुजसेट के बेस भी एडमिशन आपको मिल सकता था, तो भाई इतना खर्चा क्यों किया? समझ में आ रहा है? तो आपको पता होना चाहिए कि भाई आपको आगे क्या करना है, उसके बेस पर सारी चीजें आपको डिसाइड करनी होती है कि भाई मुझे जेईई मेन की प्रिपरेशन, हाँ ऐसा कर सकते हैं आप एक बार 11th स्टैंडर्ड स्टार्ट कर दो, फिर उसके बाद एक दो महीने देखो कि भाई बोर्ड लेवल कैसा है, थोड़ा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करो, फिर उसके बाद धीरे धीरे आप कोचिंग ज्वाइन कर सकते हो। 11th का एक दो महीना चला जाएगा, उसमें इतना कुछ बिगड़ नहीं जाता है कि आप दूसरे लोगों से पीछे हो जाओगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। हर जगह पर अभी 11th साइंस स्टार्ट होता है तो सब कुछ धीरे धीरे स्टार्टिंग में चलता है। तो ऐसा कहीं पर भी नहीं होता कि भाई पहले महीने में JEE, JEE main, JEE advance level के सारे क्वेश्चंस आपको करवा देंगे। वो धीरे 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 बेसिक सब सिर्फ ब्रिज कोर्स टाइप का रहता है। तो उस वक्त आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि भाई मेरी कैपेसिटी है या नहीं है। कैपेसिटी डिसाइड करने से पहले, अच्छे से इंफॉर्मेशन सारी चीजों के लेने से पहले कहीं पर भी 1 लाख रुपए फीस पे कर दिए, फिर पूछने जाएंगे तो कि नॉन रिफंडेबल है, फीस वापस नहीं मिलेगी, फंस गए। समझ में आ रहा है? बहुत सारे बच्चों को ऐसा देखा है कि वहां पर छोड़ के फिर वापस आते हैं। तो ये सारी चीजें अच्छे से समझो, फिर आपको सारी आगे की चीजें समझ में आएगी। मैं कुछ आपको देखो, ये मेन और चीज है, but with all this at least 50% board result is mandatory. मतलब आपके समझ लो कि भाई बोर्ड एग्जाम में 45% परसेंटेज है एंड नीट में काफी अच्छा स्कोर है, फिर भी आपको मेडिकल डेंटल में एडमिशन नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका बेसिक क्राइटेरिया है 50%। बोर्ड में अच्छा रिजल्ट नहीं है एंड जेईई मेन के बेस आपने इंजीनियरिंग में अच्छा सा एडमिशन मिल गया, कोई बात नहीं। फाइनल में जब आपका इंटरव्यू प्रोसेस होगा ना, तब वहां पर प्लेसमेंट वक्त लिख देंगे वो लोग। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में जिन बच्चों के 75% के प्लस ज्यादा परसेंटेज है, वही बच्चे इस इंटरव्यू में अप्लाई कर सकते हैं, वहां से आपका कैंसिल हो जाएगा। तो बोर्ड में भी मिनिमम मैंने बता रहा हूं कि 50% आपका मतलब मैंडेटरी है, राइट। तो बहुत सारे ऐसे बच्चों के मैं एग्जांपल दिखा रहा हूं। देखो अभी जेईई मेन जनवरी में 2023 में, अभी भी 2-3 महीने पहले ही जब जेईई मेन का एग्जाम हुआ था, तो हमारा एक बच्चा है, इसका देखो रिजल्ट देखो 98.26, मतलब 98 परसेंटाइल है। इस बच्चे ने कोई बड़ा इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं किया था। वीक में ये बच्चे 4 5 5 6 डेज बोर्ड पढ़ते हैं एंड सिर्फ वीक में 1-2 दिन ही, सैटरडे संडे में ही ये लोग सिर्फ जेईई की प्रिपरेशन कर रहे थे। ये बच्चा भी देखो, ये बच्चा डायरेक्टली सिर्फ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड से जेईई की प्रिपरेशन में हमारे साथ ज्वाइन हुआ था, फिर भी इसका रिजल्ट देखो, अगर 11 से ज्वाइन होता तो काफी अच्छा रिजल्ट होता। इसके बाद और एग्जाम्पल दिखाता हूं। देखो ये जो स्टूडेंट्स है बी ग्रुप से स्टूडेंट्स है, इसका रिजल्ट देखो। हमारे यहां पर आनंद सिटी में एक स्कूल है, आरपीटीपी स्कूल, 2022 में पूरे आनंद सिटी में ये बच्चा फर्स्ट था। केमिस्ट्री में 99, फिजिक्स 96, मैथ्स 94, गुजसेट 106। इस बच्चे ने नीट का एग्जाम नहीं दिया था। क्यों?
प्रिपरेशन करना स्टार्ट किया, ट्वेल्थ में आते आते उसने डिसाइड कर लिया कि मुझे ट्वेल्थ के बाद अभी अब्रोड जाना है। तो ये भी क्राइटेरिया हो सकता है कि आपको पता ही है कि ट्वेल्थ के, ये स्पेसिफिकली मैंने इसलिए इस एग्जांपल को लिया कि जिस जो बच्चा स्कूल का टॉपर है, स्कूल में फर्स्ट रैंक आता है, इसने किसी भी बड़े इंस्टीट्यूट एक लाख दो लाख तीन तीन लाख वाली फीस वाले जो बड़े बड़े कोचिंग है उसको ज्वाइन नहीं किया था। इसको अब्रोड जाना है वो इसने डिसाइड लास्ट लास्ट में ट्वेल्थ के एंडिंग में डिसाइड किया था। तब तक ये नीट के क्लास हमारे साथ ये करता था। ये स्टूडेंट देखो 2022 में यहां पर हमारे आनंद सिटी में एक डिजायर्ड स्कूल है, उसके टॉपर फर्स्ट रैंक आया था, Physics 96, मैथ्स 96, Chemistry 95। तो ये स्कूल की टॉपर है, ये कोई बहुत बड़े लाख दो लाख वाले कोचिंग में नहीं जा रही है, ये गुजसेट दे रही है। गुजसेट में काफी तगड़ा स्कोर करी है, पूरे गुजरात में इसका 42 मेरिट रैंक था और गुजसेट के बेस इसने डीआईसीटी में एडमिशन ले लिया। भाई साहब ये बच्ची मैथ्स ग्रुप से टॉपर रैंकर फर्स्ट रैंक है इसका, गुजसेट में इसका परसेंट, ये सभी मार्क्स देखो, आपके इतने शायद मार्क्स हो या ना हो, ये बच्ची JEE-NEET की प्रिपरेशन नहीं कर रही है, लेकिन इसके क्लास में जो 2025 नंबर पर 50वें नंबर पर चल रहा है वो बच्चा JEE-NEET की प्रिपरेशन कर रहा है। अरे भाई ये नहीं कर रहे, इनको दिमाग है, चाहे तो ये ये वो स्टूडेंट है, इसे हमारे सिटी या आपके भी हर बच्चे हर सिटी में ऐसे टॉपर्स होते हैं, तो इनको चाहे तो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट से ऑफर आते थे कि हमारे इंस्टीट्यूट में आ जाओ, हम आपको फ्री ऑफ चार्ज पढ़ाएंगे, लेकिन इनको पता था कि मुझे आगे क्या करना है। दे आर वेरी क्लियर कि मुझे गुजसेट के बेस इस कॉलेज में एडमिशन मिल रहा है तो मैं क्यों इस पर ज्यादा फोकस ना करूं। JEE-NEET के बेस पर अगर मैं जाना चाहती हूं या जाना चाहता हूं और वो मेरे से अच्छे से क्लियर नहीं हुआ तो बोर्ड भी गया, गुजसेट भी गया, JEE-NEET भी गया, बीएससी करना पड़ेगा। तो ये फैक्ट है, ये रियलिटी है, रियलिटी आपको पता नहीं होती है, समझ में आ रहा है? और एक दो एग्जांपल दिखाता हूं जिस बच्ची के बारे में बात कर रहा था, ये भी देखो 2020 में फर्स्ट रैंक, इनके मार्क्स देखो, JEE-NEET में परसेंटाइल देखो, लेकिन यहां पर लिखा है admission in DAICT based on GUJCET. इसी बच्चे इसी बच्ची को भी माइक्रोसॉफ्ट में 54 लाख रुपीस का पैकेज ऑफर हुआ है इंटर्नशिप में, 50 50 लाख से ऊपर। तो ये डीएआईसीटी कॉलेज ही इतना बड़ा तगड़ा कॉलेज है, ये भी बच्चा हमारा डीआईसीटी में पढ़ता है, इसने भी JEE-NEET का एग्जाम दिया था, इसके भी मार्क्स काफी देखो 97, 90, 90, लेकिन ये भी डीआईसीटी में गुजसेट के बेस गया था। तो जो सिटी के या स्कूल के जो टॉपर्स है वो JEE-NEET की प्रिपरेशन नहीं करते हैं। गुजसेट मैं ना करो ऐसा कभी भी नहीं बोलता, अगर आप में टैलेंट है, पोटेंशियल है तो जरूर करो, काफी तगड़ा फ्यूचर है उसमें, लेकिन पहले देखो कि आपको करना कहां है, किस तक कहां तक जाना है। तो वो तो इससे भी हो सकता है, आपके सिटी से कोई 70, 80, 90 किलोमीटर कोई एक और बड़ा सिटी है, आपको वहां पर जाना है तो बाई प्लेन नहीं जाएंगे भाई, अब ट्रेन से या बस से या कार से जाएंगे।
वहां पर ही जाना है, तो बाई प्लेन इतना डिफिकल्ट करके क्यों जाए भाई साहब, उससे तो इजीली हम पहुंच जाएंगे बाई बस या बाई ट्रेन। जितना टाइम आपको वहां पर एयरपोर्ट पे वेटिंग में लग जाता है, मतलब कि आपको पता होना चाहिए कि मुझे कहां तक जाना है, कहां तक फेंकना है, उस हिसाब से आप बॉल को फेंको। समझ में आ रहा है? तो ये वो बच्चे जिसने कोई बड़ा इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं किया, तो ये देखो कि यार ये टॉपर्स जो गलती नहीं करते, लेकिन वो एवरेज बच्चे या जो पेरेंट्स ऐसे कि जिसके पास इतना डिटेल में अवेयरनेस नहीं होती, वो बच्चे मिस्टेक कर देते हैं। फिर से मैं रिपीट करता हूं कि करना बुरी बात नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि मैं ये चीज कर सकता हूं या नहीं कर सकता। आपकी कैपेसिटी शायद आपकी मतलब कोई एक बंदा है जिसकी कैपेसिटी या क्लार्क या जूनियर क्लार्क या पुलिस डिपार्टमेंट तक ही है कैपेसिटी उसकी, और वो प्रिपरेशन कर रहा है यूपीएससी की, उसको कलेक्टर बनना आईएएस की। भाई आईएएस जो भी एग्जाम होता है उसका आपने ऑल ओवर आप देखा है कि भाई उसके कितना परसेंट पासिंग रेशियो है, 0.2% पासिंग रेशियो। आप अभी कांस्टेबल में या क्लार्क में सिलेक्ट नहीं हो रहे हो और आप प्रिपरेशन कर रहे हो उसकी, समझ में आ रहा है? तो आपको पता होना चाहिए कि मैं क्या कर रहा हूं और मुझे क्या करना चाहिए। तो ये बड़े बड़े इंस्टीट्यूट ऐसे होते हैं। बाकी एक एक कहते हैं ना वो फियर का एक एटमोस्फेयर, एक डर का धंधा है। तो बहुत जगह पर आपने बहुत सारी मूवीज में भी आपने कोटा फैक्ट्री वगैरह मूवी में आप लोगों ने शायद कहीं पर डायलॉग सुना होगा। तो आपको करना अच्छा है, वो सारे इंस्टीट्यूट के टीचर्स भी अच्छे हैं, आप शायद ज्वाइन भी करेंगे रिजल्ट भी अच्छा निकल के आ सकता है, लेकिन आपको प्रॉपरली विजन पता होना चाहिए कि भाई नीट लेवल की जो एग्जाम है उसके बारे में बात करूं तो एग्जाम इतना टफ नहीं होता है भाई साहब, सिर्फ उसको टफ बनाया गया है। समझ रहे हो किस वजह से? हाँ बस वो देखो। तो बस ये सारी इंफॉर्मेशन अच्छे से आपको देने के लिए मेन जो चीज है ना बच्चों, एक सेंटेंस देखो, fundamental is a root of success. ये जो सारे बच्चे वो हमारे पास यहां पर ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में पढ़ते, वीक में पांच दिन वो सिर्फ टेक्स्ट बुक बोर्ड लेवल की प्रिपरेशन करते एंड वीक में सिर्फ दो दिन या एक दिन ही वो JEE या नीट की प्रिपरेशन करते, फिर भी वो इतना अच्छा स्कोर कर पाते, स्कूल के टॉपर रैंकर है, फिर भी वो इस मेथड से जा रहे, क्योंकि आप सबको पता होना चाहिए कि जो बेस आप बोर्ड नीट गुजसेट जो भी पढ़ना है उसका बेस जो मेन फंडामेंटल है ना वो टेक्स्ट बुक है। और अगर आपने टेक्स्ट बुक बेस फंडामेंटल अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर लिया तो आप इस तरह के कोई भी एग्जाम अच्छे से क्लियर कर लोगे वीक में सिर्फ एक या दो दिन प्रिपरेशन करके भी। और बहुत बार ऐसा भी हुआ है कि भाई एग्जाम आपका स्कूल लेवल का कोई भी एग्जाम काफी नजदीक है, तो उस वक्त उस वीक में हम सैटरडे संडे JEE या नीट के क्लास ड्रॉप कर देते हैं, फिर बाद में सिलेबस कवर करवा देंगे, तो बोर्ड पे फोकस करवा देते हैं बच्चों को। समझ में आ रहा है? तो यार कभी कभी बहुत सारे क्लास ड्रॉप भी हुए, फिर भी ये बच्चे इतना अच्छा स्कोर कर सकते क्यों भाई? मेन उनका फंडामेंटल स्ट्रांग है, उनको जो पढ़ाने की जो मेथड, जो टीचिंग मेथड है हमारा, उससे ही उनका जो रिजल्ट जो बन रहा है ना उससे रिजल्ट बन सकता है, ना कि बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट में दो तीन लाख रुपए फीस पे करके ये सारी चीजें हो सकती है। ऐसा होता तो हर कोई सचिन तेंदुलकर, हर कोई विराट कोहली या हर कोई रोनाल्डो बन जाता। तो ऐसे बड़े आप देखेंगे सचिन तेंदुलकर या रोनाल्डो कोई भी देख लो, उनका फैमिली बैकग्राउंड ऐसा नहीं था कि उन्होंने दो दो चार चार पांच पांच दस दस लाख रुपए देकर कोई बड़े से कोचिंग या फुटबॉल के क्लब को या कुछ ऐसे ज्वाइन किया था।
वो खुद ऐसे थे, समझ में। तो बेस फंडामेंटल अगर आपका स्ट्रांग होगा तो आप यार ये सारी चीजें काफी इजीली कर पाएंगे। और रास्ता आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या करना है, आपका इंटरेस्ट क्या है, फैमिली बैकग्राउंड क्या है। तो बस अगर मैंने कोई ऊपर नीचे वाली कोई भी बात कर दी हो, अगर किसी जगह पर आपको बुरा लगा हो या किसी को ऐसा लग सकता है कि भाई आप इसके बारे में, हमारा किसी को भी हर्ट करने का, किसी को भी नेगेटिव बोलने का मेरा कोई भी इंटेंस नहीं है, कहीं पर भी मैंने किसी का भी नाम नहीं लिया। सिर्फ हमारे जो ऑफलाइन वाले बच्चे जो है, जो हमारे साथ एट नाइन टेन स्टैंडर्ड से जुड़े हुए, तो सिर्फ उनको इन्फॉर्मेशन देने के लिए, या हमारे सिटी के बच्चे या जो भी बच्चे हमारे इस यूट्यूब फैमिली में हमारे साथ कनेक्टेड है, तो बस सारे जो भी पेरेंट्स है उनकी सिर्फ दुआएं चाहिए कि सबको बस एक अच्छे से अच्छा इंफॉर्मेशन देने की हमने आपको एक कोशिश की है, ताकि आप कहीं पर मिसगाइड ना हो जाओ। बाकी तो मैं ना आपको जानता हूं ना आप मुझे जानते, तो यार मुझे इससे कुछ ज्यादा बेनिफिट नहीं होने वाला है जो यूट्यूब फैमिली है हमारे, और ऑब्वियसली आपके बहुत सारे रिलेटिव्स है, आपके फ्रेंड्स है, उनका भी आप गाइडेंस ले सकते हैं। लेकिन ये सारी चीजें आपके दिमाग में होनी चाहिए ताकि आपको अच्छे से डिसीजन लेने में समझ में आए। एंड एंड में बहुत सारे हमारे ऑफलाइन वाले बच्चे वो पूछते, सिर्फ इन ऑफलाइन वाले बच्चों के लिए ये जो आनंद सिटी के बच्चे के सर आपके यहाँ पर 11th स्टैंडर्ड का न्यू बैच साइंस का कब से स्टार्ट होने वाला है, तो हमारा भाई साहब 11th स्टैंडर्ड साइंस का न्यू बैच 14 अप्रैल 2023, दो तीन दिन के बाद ही स्टार्ट होने वाला है। इनमें हम पहले छह सात दिन एक वीक के लिए आपको डोंट वरी डेमो क्लास देंगे, ताकि आप अच्छे से समझ पाओ कि यार हम किस एंगल से किस मेथड से पढ़ाते। हम थ्री मॉडल से टीचिंग में जो मैंने बताया ना फंडामेंटल, तो हम थ्री मॉडल से पढ़ाते। जो ऑर्डिनरी जो मॉडल हर जगह पर चलता है, ग्रीन बोर्ड पे सर चौक से पढ़ाते रहते, वो तो भाई हम पढ़ाते ही, लेकिन उसके साथ सारी चीजें एनिमेशन, वीडियो, थ्री मॉडल से समझ रहे, उसके साथ साथ बहुत सारी चीजें हम प्रैक्टिकल लाइव डेमोन्स्ट्रेशन से समझाते, तो सारी चीजें डेमोन्स्ट्रेट करके बताते। फिजिक्स के जो भी सारे इंस्ट्रूमेंट, जो भी प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल वगैरह के वो सारे इंस्ट्रूमेंट हमारे पास है, तो सारी चीजें इंस्ट्रूमेंट जो है उसे हम एज ए प्रैक्टिकल करके बच्चों को दिखाते कि भाई ये जो आपके टेक्स्ट बुक में जो दिया हुआ वो ऐसे होता है, एक्चुअली में वो ऐसे दिखता है। तो बस ऐसे थ्री मॉडल से हम पढ़ाते। दैट्स वाई उनका जो रूट, जो फंडामेंटल का जो रूट होता है वो इतना स्ट्रांग होता है, ताकि बच्चे सिर्फ वीक में एक या दो दिन भी JEE-NEET के लिए टाइम दे दे तो भी अच्छे से वो क्रैक कर पाते, राइट बच्चों। और यहां पर जैसे हमने लिखा है best combo at one place, आप बोर्ड एंड JEE-NEET सब कुछ बेस्ट कॉम्बो के साथ होगा। आप लोगों ने हमारा रिजल्ट देखा है बच्चों का कि जेईई में भी बच्चे 95 प्लस फोड़ रहे एंड साथ साथ में गुजरात बोर्ड में भी जो भी बोर्ड एग्जाम उसमें भी 96, 98, 99 तक बच्चे फोड़ रहे। तो दोनों चीजें बैलेंस में अच्छे से हो वो बेटर है, ना कि धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का, पैसे भी गए, करियर भी गया, पेरेंट्स भी टेंशन में, आप भी टेंशन में। तो बस ये सारे मिस्टेक्स आप ना करो, बस यही अवेयरनेस के लिए हमने वीडियो बनाया। लास्ट में हमने छोटी सी चीज हमारी भी बता दी, बहुत सारे बच्चे पूछते थे कि सर आपका क्लास कब से स्टार्ट होने वाला है, तो बच्चों फोर्टीन अप्रैल से क्लास स्टार्ट होगा, वन वीक के लिए आप डेमो के लिए आ सकते हैं। एंड मैं चाहता हूं कि हम बस आप जैसे हमको वीडियो में देखते हैं, बस ऑफलाइन में हम आपको आपके साथ, आप हमारे साथ फेस टू फेस मिलेंगे, बहुत सारी फंडामेंटल चीजों के बारे में बातें करेंगे, बढ़िया से चीजें पढ़ेंगे बच्चों। बस तो एट द एंड सभी के लिए इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। एंड और भी शायद आपको कुछ कंफ्यूजन है, सिर्फ ये ऑफलाइन वाले बच्चों के लिए, ऑनलाइन वाले बच्चों के लिए तो नहीं हो सकता। अगर आपको कोई भी और भी कंफ्यूजन है तो आप हमारा यहाँ पर एड्रेस दिया हुआ है, लास्ट में कॉन्टेक्ट नंबर भी है, सारी डिटेल डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगी। तो आप ऑफलाइन भी आकर, इसका कोई चार्जेस नहीं है, पर्सनल काउंसलिंग के लिए बहुत सारे बच्चे आते हैं, क्योंकि सभी बच्चों का इंडिविजुअल और कंफ्यूजन, अलग-अलग कंफ्यूजन रहता है, तो ये इंडिविजुअल प्रॉब्लम हुई। यहां पर हमने जनरल प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस किया है, बहुत सारी चीजें ऐसी भी होती है हमको पता होता है, लेकिन हम इस तरह से वीडियो के माध्यम से हम नहीं बोल सकते, किसी को लग सकता है कि ये किसी का नेगेटिव बारे में बात करे, लेकिन रियलिटी है तो है भाई। लेकिन वो सारी चीजें अगर आप हमसे पर्सनली में आकर पर्सनल काउंसलिंग के तौर पर पूछेंगे कि सर मुझे आगे करियर में क्या करना चाहिए, सर हमारा फैमिली बैकग्राउंड ये है, तो आपके लिए हमारे दरवाजे खुले हैं। आप हमारे ऑफिस, ये जो नंबर है, इस नंबर पर कॉल कर आप टाइम लेकर यहां पर आप आ सकते हैं। ओके बच्चों, तो बस वीडियो ये हमारा यहाँ पर खत्म होता है। मिलेंगे किसी इसी चैनल पर। हमारा ये जो चैनल है स्पेसिफिकली केमिस्ट्री के लिए हमने चैनल बनाया हुआ है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, राइट। और भी सारे जो डिफरेंट हमारे ये सारे जो टीचर्स हैं उनके भी काफी अच्छे अच्छे यूट्यूब चैनल है, सारे टीचर्स यूट्यूब पर भी काफी एक्टिव है, तो आपको वहां से भी पता चलेगा कि टीचर्स के पढ़ाने का स्टाइल कैसा है, कैसे टीचर्स पढ़ाते हैं, तो वो सारी भी चीजें भी आपको हमारे यूट्यूब चैनल से मिल जाएगी। सारे चैनल्स के लिंक, उनके नेम वगैरह सारी चीजें डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। तो ओके, बस सभी को जय Swaminarayan, tata, bye bye, have a nice day.